पाठ सत्रह, गुलीवर की यात्रा यात्रा वृतांत। मेरा नाम गुलीवर है। मैं एक जहाज़ पर नौकरी करता था। मुझे कई लंबी लंबी यात्राएँ करनी पड़ती थी। एक बार मैं दक्षिणी सागर से पूर्वी द्वीप समूह की ओर जा रहा था कि अचानक हमारा जहाज़ तूफ़ान में फंस गया और चकनाचूर हो गया। ईश्वर की कृपा से मैं तैरकर किनारे पर आ गया और बहुत थकान के कारण वहीं ज़मीन पर लेट गया। मुझे गहरी नींद आ गई। जब मेरी नींद खुली तो मैंने अपने आप को पतले पतले धागों से बंधा हुआ पाया। मैं कुछ समझने की कोशिश कर ही रहा था कि कोई चीज़ मेरे पैरों पर रेंगती रेंगती मेरी छाती पर आ खड़ी हुई। यह एक मानव आकृति थी जिसकी लंबाई लगभग आठ इंच थी। कुछ देर बाद मैंने पाया कि मेरे शरीर पर उसी तरह के लगभग सैकड़ों आदमी चढ़ाए। मैं ज़ोर से चिल्ला उठा, कौन हो तुम? मेरा चिल्लाना सुनकर वे लोग घबरा गए और चीखते चिल्लाते हुए भागे। मैंने उठने की कोशिश की तो कुछ धागे टूट गए। यह देखकर कुछ लोगों ने मुझ पर तीर चलाना शुरू कर दिया। मैंने सोचा, चुपचाप लेटे रहना ही अच्छा है। अब उन अद्भुत प्राणियों ने तीर चलाना बंद कर दिया। उनमें से एक थोड़ी दूर ऊंचाई पर खड़े होकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर कुछ कहने लगा। मैंने हाथ से इशारा किया कि मुझे उनकी भाषा समझ में नहीं आ रही है। फिर मैंने इशारा करके बताया कि मैं भूखा हूँ। उन लोगों ने मेरे मुँह के पास सीढ़ी लगा दी और सैकड़ों लोग टोकरियों में खाने की चीज़ें ला लाकर मेरे मुँह में डालने लगे। मैंने पानी पीने का इशारा किया तो उन्होंने कई पीपे पानी के मेरे मुँह में उड़ेल दिए। वे लोग बहुत हैरानी से मुझे देख रहे थे और सोच रहे थे कि इसका पेट है या कुआँ। थोड़ी देर में मेरी पलकें भारी होने लगी और मैं सो गया। खड़खड़ की आवाज़ सुनकर मेरी नींद खुली तो मेरे आश्चर्य का ठिकाना न रहा कि एक गाड़ी में रखकर मुझे कहीं ले जाया जा रहा था। उन छोटे छोटे लोगों की भीड़ हथियार लेकर मेरे साथ साथ चल रही थी। मैं समझ गया कि मुझे बंदी बना लिया गया है। अब मुझे पता चला कि यह लिलीपुट द्वीप है। वहाँ के निवासियों की विशाल भीड़ मुझे देखने के लिए उमड़ पड़ी। मेरे पहाड़ जैसे भारी भरकम शरीर को देखकर लोग आश्चर्यचकित थे। लिलीपुट के सभी मकान तो बिल्कुल खिलौने जैसे थे। वहाँ के राजा ने मुझे एक पुराने मंदिर में कैद कर लिया। जिस तरह वे लोग मेरे भारी भरकम शरीर को देखकर आश्चर्यचकित थे, उसी तरह मैं भी उनकी छोटी सी दुनिया देखकर हैरान था। एक दिन की बात है, कुछ शरारती लोग मुझ पर तीर चलाने लगे। एक तीर मेरी आँख पर लगा। यह देखकर सिपाहियों ने छह व्यक्तियों को गिरफ़्तार कर मुझे सौंप दिया।
पाँच को तो मैंने अपने कोट की जेब में रख लिया। एक को उंगलियों में पकड़कर मुँह में ले जाने लगा। वह आदमी डर के मारे बुरी तरह चीखने लगा तो मैंने उसे ज़मीन पर छोड़ दिया। मुझसे छुटकारा पाते ही वह गिरते पड़ते वहाँ से भागा। राजा ने जब यह सुना तो उसने मेरी बहुत प्रशंसा की। राज दरबार के कुछ व्यक्ति मेरे खाने पीने के खर्च को देखकर सोचने लगे कि इस तरह तो देश में अकाल पड़ जाएगा। वे विषैले तीरों से मेरी हत्या कर देना चाहते थे, परंतु राजा उनकी बातों में नहीं आया। उसने मेरे खाने पीने की सारी ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले ली और छह विद्वानों को मुझे उस देश की भाषा सिखाने के लिए नियुक्त कर दिया। मैंने जल्दी ही वहाँ की भाषा सीख ली। वे लोग मेरे व्यवहार और स्वभाव से बहुत खुश थे। अब वे निडर होकर मेरे पास आते। एक दिन मैंने राजा से प्रार्थना की कि वे मुझे छोड़ दें। राजा ने मेरी प्रार्थना इस शर्त पर स्वीकार की कि मैं बादशाह की आज्ञा के बिना कहीं न जाऊँ और किसी देश के साथ युद्ध छिड़ जाने पर लिलीपुट वासियों की मदद करूँ। कुछ दिनों बाद मुझे खबर मिली कि पड़ोसी देश ब्लेफुस्कू के बादशाह ने एक शक्तिशाली जहाजी बेड़ा बना लिया है और वह लिलीपुट पर चढ़ाई करने का मौका ढूंढ रहा है। शर्त के अनुसार मैंने उन लोगों की मदद करने की योजना बनाई। मैं कुछ रस्सियाँ और कांटे लेकर ब्लेफुस्कू की खाड़ी की ओर चल दिया। यह खाड़ी उन लोगों के लिए एक महासागर के समान थी, लेकिन मेरे लिए कोई विशेष गहरी नहीं थी। खाड़ी में घुसकर मैंने वहाँ खड़े सभी जहाजों को कांटे में फंसा लिया और उन्हें खींचता खींचता लिलीपुट की ओर चल दिया। ब्लेफुस्कू के सैनिकों ने मेरे ऊपर तीरों की बौछार कर दी, लेकिन उनका मेरे ऊपर कोई असर न हुआ, क्योंकि मैंने चमड़े का कोट पहन रखा था और चश्मा लगा रखा था। ब्लेफुस्कू के जहाजों को लेकर जब मैं लिलीपुट की खाड़ी में पहुँचा तो वहाँ के राजा और लोगों ने प्रसन्नता से उछल उछल कर मेरा स्वागत किया। राजा ने मुझे अपने देश की सबसे बड़ी उपाधि से सम्मानित किया। एक दिन मैं खाड़ी के किनारे घूम रहा था कि मैंने पानी में एक बड़ा तख्ता तैरता हुआ देखा। ध्यान से देखने पर पता चला कि वह एक उल्टी हुई नाव थी। उसे देखकर मैं खुशी से नाच उठा। यह नाव मेरी आशाओं की ज्योति थी। कुछ दिनों बाद मैंने राजा से अपने देश लौटने की आज्ञा मांगी। उन्होंने बड़े प्रेम से मुझे विदा किया और बहुत सी भोजन सामग्री मेरी नाव पर रख दी।
मार्ग में मुझे मेरे देश का जहाज़ मिल गया और मैं अपने देश वापस लौट आया। आज भी मैं अपनी उस विचित्र यात्रा को नहीं भूल पाता हूँ। संदेश, हमें जरूरतमंद की मदद करनी चाहिए और मेहनत का आदर सत्कार करना चाहिए।